Hello dear lovely colleagues, on the trail of earliest people, history, second chapter इस chapter को सुरूख करने से पहले थोड़ा सा chapter के background को थोड़ा सा देख लेते हैं In practically हम जब भी किसी नए person से मिलते हैं, तब उसके बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं इस से या तो friends से जान लेते हैं, नहीं तो neighbor से जान लेते हैं, नहीं तो किसी relative से जान लेते हैं क्यों जानते हैं, तो अगर उससे हम लोग in front मिलें, तो acquired फिल ना हो, उसलिए हम लोग पहले उसके बारे में कुछ information collect कर लेते हैं वैसे ही इस chapter को सूरी करने से पहले थोड़ा से इस chapter के थोड़े-थोड़े से facts के बारे में जान लेते हैं कि ये chapter आखे में क्या-क्या रख, तो आईए सूरी करते हैं, पहला है period of astonage, period of astonage को तीन भागों में बाटा गया है पहला paleolithic जिसको earliest period भी कहा जाता है, दूसरा mesolithic जिसको middle astonage भी कहा जाता है, तीसरा है newolithic जिसको new astonage कहा जाता है या new age भी कहा जाता है, ठीक है तो ये इसको तीन भागों में बाटा गया है, अब आएए इसके paleolithic के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, तो paleolithic दो Greek वर्ट से बना है, कितने वर्ट से बना है, दो Greek वर्ट से, पहला paleo जिसका मतलब होता है old और lithos मतलब होता है astone, तो old astone, paleolithic मतलब old astone, अब इसकी खोज इंडिया में किस के द्वारा की गए थी, तो इसकी खोज, British geologist, ध्यान दिजेगा, आर्कलोजिस्ट नहीं, geologist, British geologist, 8084 में, चन्नाई के पल्ले वर्ण में, सबसे पहले इन्होंने paleolithic sites के बारे में पता लगाया, जिनका नाम था, Sir Robert Bruce Fruits नाम था, Sir Robert Bruce Fruits इनका नाम था, कहा खोज किये थे हैं, तो चन्नाई के पल्ले वर्म में खोज किये थे, ठीक है, अब इसका time period को थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं, paleolithic का time period को थोड़ा सा समझ लेते हैं, ये है 2 million से लेकर 12,000 BC तर, 2 million BC से लेकर 12,000 BC तर इसका time period है, किसका time period है, paleolithic का time period है, अब देखो, यहां घबडाना नहीं है के मतलब होगे आपके 12000 में तो 2 million BC से लेके 12000 BC तर अब इसकी खोज किये थे sir Robert Bruce fruits ने खोज किये थे 84 में खोज किये थे और जो human history का जो जितने भी इसमें time है human history का वो 99% इसी प्रियर्ड में देखने को मिलता है, चाहे वो जंगलों से निकल कर केपस में रहाना, या नदियों के किनारे रहाना, या टूल्स को बनाना, या पहले सुरू-सुरू में जब ये जंगल से निकलेते हैं, कौन? तो अर्लिएस पीपूल, उस समय ये पैरों और हाथों की म अधर से चलते हैं, जैसे जसे टाइम निकला. उस दोरान इनका थोड़ा सा स्कील हुआ, तो इस maniac हुआ, त यह साट से फ्री हूए और पैरों से चलना इस्टार्ट किया है होते थे क्यों बड़े होते थे तो यह तुरांत अभी स्टार्ट अपने लाइफ को थोड़ा सा मूव किये थे तो उतना स्कील ग्रोथ हुआ नहीं था और जाहिश सी बात है कि अगर स्कील ग्रोथ नहीं होगा तो इस टोन का साइज तो बड़ा ही क्यों बड़े थे जबंगी किसी चीजर छी बढ़े बनीए तो उससे में उतनाί इसकील ग्रोथ नहीं होते हैं लेकिन इसी पर अगर उसने लगातार काम करता है हो में तब यहीं इसके टकनलोजी की वैसे इसके टकनलोजी के कर रहे क्यूं आ रहे क्यों अधर लगतार हुमन ने उसमेह बहुत ज्यादा काम किया तो कामदरी昨 गार्ट का साइब बड़े-बड़े हो थी किसके वह चैट के स्टोन वह बने होते थे किसी क् सटोन कहा होते थे马 recognition सब्सक्राइब नहीं कि अधिक एज है इसको आइस इस भी बूले जाता है क्यों आई से तो आज से 66 मिलियन पहले आज ए जब वो एस्ट्राइड हमारी प्रीथवी से टकराया तब उस समय हमारे प्रीथवी का जो एको सिस्टम था वो पूरी तरसे डिस्टारब हो गया या पूरी तरसे डिस्ट्राइड हो गया जब हमारा प्रीथवी का एको सिस्टम डिस्ट्राइड हुआ उस समय हमारी करने लगा वो पूरे हमारी प्रिथवी पर बर्फ जमने लगा इस लिए इस प्रिएट को आइस इस भी कहा जाता हैं ओके